गैंग रेप की पीड़िता को ढाई लाख रुपये मुआवजा देने पर बनी सहमति, कमेटी ने। छत्तीसगढ़ की डांसर और सामूहिक दुष्कर्म, गैंग रेप की पीड़िता को दो लाख फिफ्टी हजार रुपये मुआवजा, इंटरिम विक्टिम कॉम्पनसेशन की राशि देने पर सहमति बनी। छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ की डांसर और सामूहिक दुष्कर्म, गैंग रेप की पीड़िता को दो लाख फिफ्टी हजार रुपये मुआवजा, इंटरिम विक्टिम कॉम्पनसेशन की राशि देने पर सहमति बनी। प्रधान जिला व सत्र न्यायाधीश नीरज कुमार श्रीवास्तव की अध्यक्षता में विक्टिम कॉम्पनसेशन कमेटी ने शुक्रवार को यह फैसला लिया। पीडीजे उप विकास आयुक्त रवि आनंद के साथ सखी वन स्टॉप सेंटर में पहुंचकर पीड़िता से मिले व उसे दो लाख फिफ्टी रुपये का प्रतीकात्मक चेक प्रदान किया। सोमवार को पीड़िता के खाते में मुआवजे की राशि हस्तांतरित कर दी जाएगी। साथ ही जिला विधिक सेवा प्राधिकार के माध्यम से पीड़िता को रोजगार दिलाने की कोशिश की जाएगी, ताकि वह ऑर्केस्ट्रा में डांस का काम नहीं करे। उल्लेखनीय है कि पलामू जिले के विश्रामपुर में तीन युवकों ने ऑर्केस्ट्रा डांसर के साथ सामूहिक दुष्कर्म किया गया था। तीनों युवक अभी केंद्रीय कारा में बंद हैं। पीड़िता को जिला प्रशासन के सहयोग से सखी वन स्टॉप सेंटर में शिफ्ट कराया गया था। साथ ही पीड़िता की देखरेख के लिए एक महिलाकर्मी को लगाया गया है। जिला विधिक सेवा प्राधिकार के सचिव अर्पित श्रीवास्तव ने बताया कि पुलिस अधीक्षक को सूचित किया गया है कि उसकी उचित सुरक्षा की व्यवस्था की जाए। पीड़िता द्वारा पीड़ित प्रतिक के तहत आवेदन किया गया था, जिस पर कार्रवाई करते हुए अंतरिम राहत के तौर पर दो लाख फिफ्टी हजार पीड़िता के खाते में हस्तांतरित करा दी जाएगी। इस मौके पर डीडीसी रवि आनंद, पुलिस अधीक्षक रीष्मा रमेशन, सिविल सर्जन अनिल कुमार सिंह आदि लोग मौजूद थे।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें। इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।